नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका मित्र Dr.R.S.RAJPUT आज आपको एक ऐसी तकनीकी के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसकी तकनीकी अपनाकर आप खेती में बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं और खेती इतनी अच्छी तरीके से कर, कर सकते हैं जिससे कि आप बहुत अच्छा मुनाफा कमाएंगे, उत्पादन भी बहुत अच्छा मिलेगा और उसका आपको रेट भी बहुत अच्छा मिलेगा और कम क्षेत्रफल में भी आप बहुत अच्छी खेती कमा सक कर सकते हैं। तो आप जैसे कि देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर जो चीज़ें आपको दिखा रहे हैं उसमें ये ड्रिप इरिगेशन यानी कि जो टपक सिंचाई होती है वो पद्धति आपको दिख रही है इसमें। और ये mulching पर शिमला मिर्च की खेती यहाँ पर हो रही है। शिमला मिर्च की खेती में बहुत सारी इनपुट और बहुत सारे पेस्टिसाइड लगाने की आवश्यकता होती है, जिनको किसान भाई बार-बार स्प्रे के रूप में देते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा खर्चा आता है। तो कम खर्चा अपनाने के लिए इसमें ड्रिप इरिगेशन का इस्तेमाल किया जाता है और जिससे कि निराई भी ना करनी पड़े, इसके लिए mulching का इस्तेमाल किया जाता है। mulching में ये पॉलीथीन की मल्च लगी हुई है और टोटल ये बढ़िया तरह से इन्होंने अपने खेत में मिर्च की खेती की है, जिसकी पौधे ज़मीन पर ना गिरें इसकी सपोर्ट के लिए इन्होंने धागे का सहारा लिया है और धागा को अच्छी तरह से इसमें लगाया गया है। तो आप देख रहे हैं इस खेत से कितना अच्छा उत्पादन किसान भाई को मिल रहा है। जैसा कि ये तरीका इन्होंने अपनाया है ये बहुत ही अच्छा है और इस प्रकार से इसमें सिंचाई करने की एक एक्स्ट्रा कॉस्ट होती है, वो नहीं किसान को देनी पड़ती है। और एक बार में आपको पाइपलाइन डाल के और उसकी बूंद बूंद करके जितनी भी स्पॉन जितने पानी की आवश्यकता पौधे के लिए होती है उतना ही पानी पौधे के लिए मिलता है। बहुत ज़्यादा पानी वेस्ट नहीं होता है, जिससे कि पानी की बचत भी की जा सकती है और जहाँ पानी कम है वहाँ भी ये पद्धति बहुत ज़्यादा सफल है, क्योंकि पौधे के लिए बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। पानी पौधे के लिए बहुत कम चाहिए, लेकिन हम लोग जो फ्लड इरिगेशन में पानी देते हैं उससे बहुत ज़्यादा पानी बर्बाद हो जाता है और ज़्यादा पानी लगने से हमारी फसल भी ख़राब हो जाती है। तो फसल ख़राब ना हो और फसल को बहुत अच्छी तरीके से रखा जाए, बहुत अच्छी तरीके से फसल की केयर की जाए, इसके लिए हमें ये विधि अपनानी पड़ती है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि किस तरह से इन्होंने शिमला मिर्च की खेती में से शिमला मिर्च को निकाल कर अब इसकी ये ग्रेडिंग कर रहे हैं। ग्रेडिंग के पश्चात ग्रेडिंग करके साथ ही साथ इसके लिए पन्नी में पैक कर रहे हैं, जो कि ये लगभग 25 किलो तक की, 30 किलो तक की पॉलीथीन इनकी बन जाती है। इस प्रकार से एक एकड़ में अच्छा खासा मुनाफा इनके लिए मिल रहा है। यानी एक एकड़ में हमारी किसान भाई से जब बात हुई थी तो इन्होंने बताया कि एक एकड़ में बहुत अच्छा उत्पादन मिलता है और ये साल में कई बार इसके, इसकी तुड़ाई होती है, इसका उत्पादन बहुत अच्छा है। और ये किसान के पास पाँच एकड़ में मिर्च की खेती है, शिमला मिर्च की। पाँच एकड़ से ये किसान लगभग एक करोड़ का मुनाफा कमा चुका है पूरी साल में। तो ये बहुत ही अच्छी खेती है और इसकी पद्धति जो है वो किसानों के लिए बहुत ही अच्छी है। इस पद्धति से आप कम लागत में बहुत अच्छी खेती कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी पेस्टिसाइड, यूरिया या आपके लिए कोई भी कोई भी आपको जो ग्रोथ प्रमोटर अगर आपको देना है तो आप अलग से खेत में स्प्रे करने के बजाय आप ड्रिप के साथ में आप उस चीज़ को दे सकते हैं। जैसे कि आपने ड्रिप में पानी वहाँ से छोड़ा, उसी में वर्नल के साथ आपकी जो पेस्टिसाइड है वो आ रही है, उसको आपने घुलनशील करके पानी में मिला दिया और वो आपके खेत में पहुँच रहा है। तो जितनी भी आवश्यकता है वो प्रत्येक पौधे पर उसकी मात्रा पहुँचती है, जिससे कि हमको उसकी अलग से कॉस्ट नहीं देनी पड़ती है और हमको अलग से उसकी स्प्रे के लिए कोई भी लेबर नहीं लगानी पड़ती है, जिससे कि ये आराम से इसका इस्तेमाल हो जाता है। और जब भी हमें ज़रूरत है तब हम पौधे के लिए चीज़ें दे सकते हैं। अगर मान लो सर्दी के मौसम में पाला पड़ रहा है तो पाले पर आप फ्लड इरिगेशन करेंगे तो आप इतना ज़्यादा नहीं कर पाएंगे एक दिन में, लेकिन ड्रिप इरिगेशन से इसमें आपका एक घंटे में सारे खेत में वो पानी पहुंच जाएगा, जिससे कि आप अपनी फसल को पाले से भी बचा सकते हैं। तो किसान भाइयों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। और ऐसे ही आप हमसे मिलते रहिए, जुड़े रहिए, हम आपको नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक के लिए।